नमस्ते बच्चों स्वागत है आपका हिंदी की कक्षा में तो तरंग हिंदी पाठ्य पुस्तक वाई ब्रेन रूट सीरीज से हम करने वाले हैं पाठ संख्या आठ और पाठ संख्या आठ का नाम है साथ सहेलिया चित्र पर आधारित गतिविधी दी हुई है यहाँ बच्चों हमें अरुनाचल प्रदेश, असम, मेगाले, मिजोरम, नागालेंड, त्रिपुरा उप्योक्त नर्त्य इनके नीचे दिये गए राज्यों के प्रसिद्ध नर्त्य है क्या आप बता सकते हैं कि उत्तर पूर्व के इन राज्यों के नर्त्यों को किस-किस नाम से जाना जाता है यदि नहीं तो इसके बारे में अपने सहपाथियों से बात करो और इंटरनेट से जानकारी प्राप्त करो उत्तरपूर्व के सात राजियों को Seven Sisters के नाम से जाना जाता है इनी के बारे में हम इस पार्ट में पढ़ेंगे तो आईये शुरू करते हैं भारत के पूरव में एक ही छेत्र में सात प्रदेश है इन प्रदेशों को अंग्रेजी में Seven Sisters कहा जाता है हम इने हिंदी में साथ सहेलियां कह सकते हैं सहेलियों में कई बाते समान होती हैं लड़कियां किसी को तभी सहेली बनाती हैं जब उनमें सामान्य विशेशताई हो या उनकी रुची मिलती हो, उनका रहन सहन मिलता हो ठीक है तो जब सामानिये विशेशताई होती है तभी लड़किया किसी को सहेली बनाती है ये प्रदेश है अरुनाचल प्रदेश, असम, मेघाले, मनिपुर, मिजोरम, नागालेंड और ट्रिपुरा हम यह जानना चाहेंगे कि इन प्रदेशों में कौन सी बाते सामानिये हैं जिनके कारण इन्हें सहेलिया कहा जाता है ये सारे प्रदेश पहाड़ी हैं आप जानते हैं कि हिमाले की श्रंकला कश्मीर से पूरब तक लगभग 1500 मील लंबी है हिमाले के पूरवी छोर में ये सारे प्रदेश स्थित हैं पहाडों में मैदानों की तरह घर कतार में नहीं बने होते दो पहाडों के भी जो छोटी सी घाटी है उसी में आबादी बसती है इस कारण एक घाटी से दूसरी घाटी तक पहुचना अत्यंत कठिन काम होता है अत्य हर घाटी के लोग दूसरी घाटियों से कटे होते हैं इस दूरी के कारण उनकी भाशा, उनकी पौशाक, उनका रहन सहन सब विशिष्ट हो जाता है इस बात को हम अरुनाचल में विशेश रूप से देखते हैं इस प्रदेश में मुनापा, आदी, अपातानी, नोकटे, वान्चो, आदी कई जन जातियां हैं इन सब जन जातियों की संस्कृती बहुत विशिष्ट है रंग विरंगी पौशाक, विशिष्ट नृत्य शैली, संगीत और वाद्य यंद्र आदी के कारण इन संस्कृतियों का जीवन हमें मोहित करता है पहाडी प्रदेश की सबसे बड़ी विशेष्टा उसकी हरियाली है क्योंकि पहाडों पर आमतोर पर अच्छी बारिश होती है इन सारे प्रदेशों में भारत के अन्य स्थानों के मुकाबले ज्यादा बारिश होती है अधिक वर्षा के कारण पहाडों पर वनों का विकास हो जाता है इन वनों में फिर वन्य जीवन का भी विकास होता है असम राज्ये में काजी रंगा नामक छेत्र में बड़ी संख्या में गेंडे पाए जाते हैं पहाडी प्रदेशों की बारिश के कारण यहां उचे उचे व्रक्ष होते हैं व्रक्षों के कारण सारे पहाडी प्रदेशों में लकडी का काफी प्रयोग होता है जैसे ही आप बस या टेक्सी से इन प्रदेशों के अंदर प्रवेश करेंगे आप सड़क के दोनों और लकडी के बने छोटे और सुन्दर मकान देख सकते हैं चुकि ये सड़के पहाड पर बनी होती है घरों को हमें पहाड की धलान पर बनाना पड़ता है इस कारण मैदान की तरह यहां पकी नीव वाले मकान नहीं होते बलकि छोटे लकडी के घर लकडी के खंबों पर बने होते हैं आगे के खंबे छोटे और पीछे के खंबे बड़े जंगल की लकडी इन प्रदेशों के व्यापार का भी एक साधन है और संस्कृती का भी एक अंग है कई प्रदेशों से लकडी दूसरी जगों पर जाती है यहें इनकी आय का एक स्त्रोत है लकडी जिसमें हम बास को भी शामिल कर सकते हैं यहां की संस्कृती का मूल आधार है कई प्रदेशों में लकडी या बास की बनी हस्त कला की सुन्दर कला कृतियां मिलती हैं बास की बनी टोक्रियां बजाने के ड्रम आदी लोगों की आमदनी के स्त्रोत हैं पहाडी जीवन की एक और विशेष्टा उसकी क्रिशी से जुड़ी है यहूं गन्ना आदी फसले मैदानों में उगाई जाती है क्योंकि उनके लिए नियमित रूप से पानी देने की आवश्यक्ता है पहाडों में सीचाई की कोई व्यवस्था नहीं होती और खेती बारिश के पानी पर ही निर्भर होती है इस कारण यहां की खेती यहां की आबो हवा के अनुरूप होनी चाहिए संयोग की बात है कि चाई की खेती के लिए पहाड सबसे उत्तम है उसे नियमित रूप से पानी चाहिए लेकिन उसकी जड़ों में कभी पानी जमा नहीं होना चाहिए इसलिए पहाड की ढलान में ही चाई के लिए सीडियों की तरह चारों और क्यारियां बनाई जाती हैं असम, मेगाले, दारजिलिंग, आदी स्थानों में विश्व की पसंदीदा चाई पैदा होती है पूरब के प्रदेशों की सबसे बड़ी विशेषता उस उनकी अपनी संस्कृती है संस्कृती के मुख्य तत्व के रूप में हम संगीत और रित्य को ले सकते हैं भारत में दो तरह के नृत्य के रूप मिलते हैं एक और शास्त्रिय नृत्य और संगीत है जिसके पीछे वर्षो पुरानी विरासत है इस तरह की नृत्यों में दक्षन का भरतनाट्यम, आंध्रप्रदेश का कुचीपुडी नृत्य, ओडीशा का ओडीसी नृत्य आधी मश्हूर है इन नृत्य शैलियों के पीछे संस्कृती की पुरानी परंपरा है मनिपुर में भी इसी प्रकार की एक शास्त्रिय नृत्य की शैली विक्सित हुई है इसे मनिपुर नृत्य कहा जाता है नृत्यकिया लंबे घेरे का घागरा पहन कर मंद गती से गायन के साथ नृत्य करती हैं मनीपूरी नृत्य के लिए कृष्ण और राधा से संबंधित पद रास की शैली में पाए जाते हैं यह नृत्य लोगों का मन मोह लेता है रित्य का दूसरा महत्वपून रूप लोक्न रित्य है इसी संधर्व में पूर्व के विविद शेत्रों के नृत्य आकर्शन के विशे हैं असम राज्य में सबसे बड़ा त्योहार बिहू है बिहूशप संस्कृत के विशु शब्द से निकलता है जो समवत्सर के वर्ष का अर्थ देता है असम राज्य में सूर्य की गती पर आधारित नया वर्ष हर साल अप्रेल 14 या 15 को प्रारंब होता है इस अफसर पर पूरे असम में रंगोली बिहू का त्योहार मनाया जाता है यह त्योहार लगबग एक महीने तक चलता है जिसमें स्त्री पुरुष लोग धुन के साथ मस्ती से जूमते हुए नाचते हैं असम में फसल काटने के अफसर पर दो और बिहू के त्योहार मनाये जाते हैं अक्टूबर में कोंगाली भी हूँ और जन्वरी में भोगाली भी हूँ इन अफसरों पर भी लोग खुशिया मनाते हैं और नाचते गाते हैं इस प्रकार का एक उलेखनीय लोग मृत्य मिजोरम का है जिसे बास का मृत्य कहा जाता है इस मृत्य में चारों तरफ लोग बास की बल्लियां हाथ में लेकर उनका स्थान अदल बदल करते हैं नाचने वालों को इन बासों की बीच की जगा पैर रख कर नाचना होता है अगर गलती से बास बदलते समय पैर फस जाए तो नाचने वाला नीचे गिर सकता है इस तरह इस नृत्य में गती और कुशलता का सबसे अच्छा मेल दिखाई देता है यह नृत्य देखने में अत्यंत रोचक लगता है अरुनाचल आदी प्रदेशों में हर जन जाती की अपनी विशिष्ट लोख मृत्य की शैलिया हैं वे अलग-अलग पर्वों, त्योहारों और संधर्बों में सामुहिक रूप से यह नृत्य करते हैं पूरब के प्रदेशों के संधर्ब में हम कुछ विशेश बाते देख सकते हैं यह प्रदेश प्राकृतिक द्रश्टी से बहुत संपन्ध है कई प्रदेशों में लकडी और खनिच पदार्तों का अच्छा भंडार है पहाडी प्रदेश होने के कारण वर्षा के पानी से बिजली पैदा करने की यहां बड़ी संभावनाई है असमराज्य में तेल का अच्छा भंडार भी उपलब्द है इस छेतर के लिए भारस सरकार ने कई योजनाएं बनाई है जिससे इन प्रदेशों का विकास हो सके शिक्षा की कमी भी एक समस्या थी और उच्छ शिक्षा की उपलब्दी भी सेमित रही लेकिन अब स्तिथी में परिवर्तन आया है और शिक्षा में अच्छा विस्तार हुआ है बच्चों अब हमें दिये हुए हैं कठिन शब्द और ये आपका ग्रह कार्य होगा कि जो पाठ हमने अभी पड़ा है उसे आप दुबारा स्वत्य पाठन करेंगे तो चलिए हम अब पढ़ते हैं कठिन शब्द और आप इसे अपनी पाठ्य पुस्तिका में भी लिखेंगे क्षेत्र, विशेश्टाई, श्रिंखला, छोर, कतार, पोशाक, विशिष्ट, जन जाती, विकास, धलान, व्यापार, संस्कृती, स्त्रोत, कलाकृती, निर्भर, क्यारी, विरासत, रतकी, आकर्षन, उपलब्द, योजना, परिवर्तन, सीमित, और यहां है शब्दर्थ, जो आप अपनी पाठ्य पुस्तिका में भी लिखेंगे और उसे याद भी करेंगे सामान्य का अर्थ है साधारन, साधन का अर्थ है स्त्रोत, विशेश्ता, लक्षन, व्यवस्ता, प्रबंध, इंतजाम, श्रंकला, श्रेणी, कई, निर्भर होना, आश्रित होना, छोर, किनारा, विरासत, परंपरा, स्थित, स्थापित, मश्हूर, प्रसित, घाटी, वादी, संधर्ब, हवाला, निर्देश, कठिन, जटिल, दोश्कर, आकर्षक, मनोहरी, रोचक, विशिष्ट, विशेश, कुशल्ता, चालाकी, दक्षता, जन जातिया, जाती, संबंधी, सामोहिक, जन समुदाई, व्यापक, संस्कृती, तहजी, खनिज, जमीन के अंदर खान से निकलने वाले पदार्थ, मोहित, मोग्द, विकास, उन्नती, संभावनाई, मुम्किन होना, प्रवेश करना, प्रविष्ठ होना, अंदर पहुचना, योजनाई, स्कीम, मनसूबा, धलान, सड़क या पहाड का उतार वाला भाग, परिवर्तन, बदलना, खंबे, स्थंब या आधार, आगे चलते हैं, बच्चों यहां हम करेंगे बात पाठ की बताओ क्या पढ़ा, भारत के पूरव शेत्र में कितने प्रदेश हैं और उन्हें क्या कहा जाता है, भारत के पूरव शेत्र में साथ प्रदेश है और उन्हें अंग्रेजी में Seven Sisters कहा जाता है और हिंदी में साथ सहेलिया कहा जाता है साथ प्रदेशों के नाम बताओ, ये साथ प्रदेश हैं, अरुनाचल प्रदेश, असम, मेगाले, मणिपुर, मिजोरं, त्रिपुरा और नागा लैंड असम किस चीज के लिए प्रसिद्ध है? असम अपने चाय के बागानों के लिए प्रसिद्ध है प्रश्न नंबर दो है सही विकल्प पर सही का चिन लगाओ हिमाले की श्रंकला कश्मीर से पूरव तक लगभग कितनी लंबी है पंद्रा सो मील लंबी है मुनापा आदी अपातानी जन्जातियां है कहा की अरुनाचल प्रदेश की काजी रंगा पार्क स्थित है असम में आद्र प्रदेश का प्रसिध नृत्य है कुची पुड़ी तेल का भंडार कहा उपलब्ध है असम में रिक्त स्थानों की पूर्ती करो भारत के पूरव में एक ही छेत्र में साथ प्रदेश हैं सारे प्रदेश पहाड़ी हैं दो पहाड़ों के भी छोटी सी घाटी है आगे के खंबे छोटे और पीछे के खंबे बड़े यहूं गन्ना आदी फसले मैदानों में उगाई चाती है तो आप इन सारे अभ्यासकारियों को मेरे साथ साथ ही कर सकते हैं सही वाक्य पर सही तथा गलत वाक्य पर गलत का चिन्न लगाओ भारत के उत्तर में एक ही छेत्र में साथ राज्य हैं सही हिमाले की श्रंकला कश्मीर से पूरव तक लगभग 1500 मील लंबी है सही अधिक वर्षा होने के कारण पहाडों पर हरियाली नहीं है गलत अधिक वर्षा से पहाडों पर बहुत अधिक हरियाली है काजी रंगा उत्तर प्रदेश में है गलत कुचिपुडी आंध्र प्रदेश का प्रमुक रित्य है सही तो अगला प्रश्ण है हमारा नेमनलिखेज प्रश्णों के उत्तर दो लड़किया सहेली कब बनाती हैं? लड़किया सहेली तब बनाती हैं जब उनमें आपस में समान विशेशताई हो और उनमें कुछ समान रुची हो हिमाले के पूर्वी छोर में कौन-कौन से प्रदेश स्थित है हिमाले की पूर्वी छोर में अरुनाचल प्रदेश में घाले, मिजोरम, मनिपुर, नागा लेंड, त्रिपुरा और असम है पूर्व के प्रदेशों की क्या विशेशताई हैं? पूर्व के प्रदेशों में रंग बिरंगी पोशाग, विशेश्ट नृत्य शैली, हर्याली, संगीत, वाद्ययंत्र, कृषी भंडार, लकडीवे, खनिच, पदार्थों का भंडार ही वहां की विशेशताई हैं पहाडों पर बने मकानों की क्या विशेशता होती है? पहाडों पर मैदानों की तरह घर कतार में नहीं बने होते जैसे ही आप बस या टेक्सी से इन पहाडों पर प्रवेश करेंगे, आपको सड़क के दोनों और लकडी के छोटे-छोटे घर दिखाई देंगे क्योंकि ये सड़के पहाड पर बनी होती है, इसलिए घरों को भी पहाड की धलान पर ही बनाना पड़ता है मैदानों की तरह यहां मकान पक्की नीव के बने हुए नहीं होते अपितु यह लकडी के बने हुए मकान होते हैं इन्हें लकडी के खंबों पर ही बनाया जाता है आगे के खंबे छोटे होते हैं और पीछे के खंबे बड़े होते हैं पहाडों पर चाई की पैदावार अधिक होती है क्यों? चाई की खेती के लिए पहाड सबसे उत्तम है पहाड की धलान पर चाई की खेती के लिए सीडियों की तरहा ख्यारिया बनाई जाती है पहाडों पर चाई की पैदावार इसलिए अधिक होती है क्योंकि पहाडों में जल जमाव की समस्या उत्पन नहीं होती क्योंकि जल जमाव से चाई का पौधा सूख जाता है जल जमाव ना होने के कारण ही पहाडों को चाय की खेती के लिए सर्वत्तम माना गया है तो बच्चों कैसी लगी आपको इन साथ सहेलियों की विशेष्टाएं जब आप इस पाठ को दुबारा पढ़ेंगे तो आपको ये विशेष्टाएं और अच्छे से समझ में आ जाएंगी आभार मिलते हैं नए पाठ के साथ